मेरे प्यारे साथियों नमस्कार, मैं सुखवीर सिंह अपने सभी साथियों का इस कंपटीशन Community परिवार के यूट्यूब प्लेटफॉर्म पे स्वागत करता हूं, हार्दिक अभिनंदन करता हूं। आशा करता हूं आप सभी साथी सही होंगे। तो मेरे प्यारे साथियों, हम संग्राम सीरीज की बात कर रहे हैं और इसमें हमने Mains की यानी मुख्य परीक्षा को ध्यान में रखते हुए कि किस तरह से बेहतरीन आंसर राइटिंग किया जा सकता है और हम अधिक से अधिक मार्क हासिल कर सकते हैं। तो साथियों, आज हम भारतीय इतिहास की बात करेंगे और उसमें हम एंशिएंट india के कुछ टॉपिकों की हम चर्चा करेंगे। मेरे प्यारे साथियों, आप जानते होंगे कि जो इतिहास है यहाँ से दो नंबर के प्रश्न, चार नंबर के प्रश्न और आठ नंबर के प्रश्न बनते हैं और एक जो प्रश्न एंशिएंट india में हर वर्ष पंद्रह नंबर का प्रश्न बनता है। तो साथियों, दो, चार, आठ और पंद्रह नंबर के प्रश्न बनते हैं। और आपको ये बात पता होगी कि जो पूरा इतिहास है उसमें सेवेंटी फाइव नंबर का पूछा जाता है मार्क, है ना। हमारे जो पेपर नंबर जो थर्ड है CGPSC का और उसका जो पार्ट वन होता है उसी में हम लोग इसको डिस्कस करते हैं। और एंशिएंट india को भी अगर आप देखेंगे तो वहाँ पर लगभग तीस से बत्तीस नंबर का प्रश्न पूछा जाता है, ठीक है ना। तो यहाँ पर हम जो बात करने वाले हैं प्राचीन भारत के इतिहास की बात करते हैं। तो मेरे प्यारे साथियों, किसी ने बड़े कमाल की बात की है कि रख हौसला वो मंजर भी आएगा, प्यासे के पास चल के समंदर भी आएगा, अभी मुश्किल का दौर है थोड़ा हिम्मत से काम लो, मंजिल भी मिलेगी और मंजिल का मज़ा भी आएगा। तो मेरे प्यारे साथियों, अब हम जो बढ़ते हैं अपने टॉपिक की तरफ बढ़ते हैं कि हम कुछ टॉपिकों की बात करेंगे, कुछ प्रश्नों की बात करेंगे, जहां पर हम यह चर्चा करने का प्रयास करेंगे कि कैसे उस प्रश्न को आप अच्छा करके लिख सकते हो। तो चलिए, प्रश्न है यहाँ पर एक पाषाण काल से प्रश्न है, क्योंकि आपको मैं बता दूं कि जो पाषाण काल है यानी स्टोन एज है, तो जो प्राचीन भारत या एंशिएंट india है, जो प्राचीन जो भारत है, प्राचीन भारत का इतिहास जो है, प्राचीन भारत का जो इतिहास है, यहाँ से कुछ टॉपिक है जहां से प्रश्न बनते हैं। तो पिछली बार एक प्रश्न बना था पाषाण काल से, जैसे मद्रास कल्चर की चर्चा की थी कि मद्रास कल्चर की चर्चा कीजिए। तो ऐसे ही यहाँ पर एक प्रश्न मैंने बनाया है कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए। किसकी चर्चा कीजिए? प्रश्न है एक दो नंबर में भीमबेटका की चर्चा कीजिए। तो मतलब हमने जो प्राचीन भारत का जो इतिहास है इसको हमने सबसे पहले टॉपिक से उठाया है, जिसे हम पाषाण काल कहते हैं यानी स्टोन एज कहते हैं, स्टोन एज के नाम से जिसे जानते हैं। और इस काल का एक स्थल है जिसका नाम है साथियों भीमबेटका। अब यहां पर प्रश्न क्या बना है कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए। किसकी चर्चा की जा रही है? भीमबेटका की। तो प्रश्न पूछा है आपसे मेरे प्यारे साथियों कि भीमबेटका की, भीमबेटका की चर्चा कीजिए।
भीमबेटका की चर्चा कीजिए। और ये कितने मार्क में है? ये टू मार्क में प्रश्न है, टू मार्क में है ये। तो एक बात याद रखना, चाहे पाषाण काल का स्थल हो चाहे इंडस वैली का स्थल हो, जब भी हम किसी स्थल को पढ़ते हैं तो हम ये जानने का प्रयास करते हैं कुछ बेसिक सिद्धांत हैं उस स्थल के बारे में। तो हम बात करेंगे भाई आंसर में कि भाई आपको क्या-क्या पता होना चाहिए और आप किस तरह से एक बेहतरीन आंसर लिख सकते हो। तो जैसे यहाँ प्रश्न पूछा कि भीमबेटका की चर्चा करना है, ठीक है ना। अगर इसी चर्चा को अगर कहा जाता भीमबेटका का उल्लेख कीजिए, उल्लेख कीजिए, या भीमबेटका के बारे में बताइए, के बारे में बताइए, या भीमबेटका पर प्रकाश डालिए, इस तरह से अगर पूछा जाता। अभी हमने पूछा भीमबेटका की क्या करना है, चर्चा करना है, और अगर यहीं पर यह कह देते कि भीमबेटका का उल्लेख कीजिए या भीमबेटका के बारे में बताइए और या फिर भीमबेटका पर प्रकाश डालिए, उसके बारे में बताइए, तो सब ये क्या पूछ रहा है, इन सब का आंसर क्या होने वाला है, एक ही होने वाला है। तो यहाँ पर पहले समझेंगे कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए या उल्लेख कीजिए या उसके बारे में बताइए या उसका प्रकाश डालिए। तो यहाँ पर अगर भीमबेटका की बात हमने की है तो पहले आपको किसी भी स्थल के बारे में अगर पढ़ना है तो उसके बारे में ये पता होना चाहिए कि वह स्थल किस काल का है, तो उसका टाइम पीरियड आपको पता होना चाहिए, वह समय किस काल का है। यहाँ पर जो हमने प्रश्न की बात की कि जो भीमबेटका के बारे में कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए, और भीमबेटका एक साइड है और हमने कहा कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए, मतलब उस स्थल के बारे में पता होना चाहिए कि वो स्थल कहाँ पर है, तो उसके समय की जानकारी पता होनी चाहिए कि वो किस काल का है। तो आप क्या बताओगे, यह एक पाषाणकालीन, पाषाणकालीन क्या है ये, पहले उसके बारे में पता होना चाहिए पाषाणकालीन। और पाषाण काल में क्या, उच्च पुरा पाषाण काल और मध्य पाषाण काल, मीजोलिथिक एज, अपर पैलियोलिथिक एज में था ये। और ये स्थल याद होना चाहिए कि भाई वो स्थल कहाँ पर है, तो भाई कहाँ पर है ये, तो आप क्या बताओगे, ये मध्य प्रदेश के, मध्य प्रदेश के कहाँ पर है ये, रायसेन डिस्ट्रिक्ट में पड़ता है। चलो हमने तो कहा कि वह स्थल के बारे में समय किस काल का है और वह है कहाँ पर, स्थल याद होना चाहिए। फिर हमने कहा आपको कुछ और याद होना चाहिए, क्या इसकी किसी ने डिस्कवरी की थी क्या, क्या इसे किसी ने खोजा था क्या? हाँ भैया खोजा था। तो उन्नीस सौ अट्ठावन ईस्वी में इसे किसने खोजा था? इसे मेरे प्यारे साथियों वी एस वाकणकर महोदय ने, वी एस वाकणकर महोदय ने क्या किया, इसे डिस्कवर किया इन 1958, 1958 में इसको खोजा था। तो भाई यहां से क्या हमें कुछ रिसीव रिमाइंस मिले हैं क्या, क्या हमें यहां से प्राप्त सामग्री मिली है क्या इसे, क्या हमें यहां से कोई प्राप्त सामग्री मिली है? तो हम कहते हैं हाँ हमें यहां से प्राप्त सामग्री मिली है। और वो सामग्री क्या है, यहां से शैल चित्र मिले हैं, यहां से अधिकतम क्या शैल चित्र, रॉक पेंटिंग के हमको यहां से क्या मिले हैं, एविडेंस मिले हैं यहां पर। तो यहां से हमें क्या मिले हैं, शैल चित्र की जानकारी मिली है, केव पेंटिंग की हमको यहां से जानकारी मिली है, ठीक है ना। और इसके बारे में कोई और एक्स्ट्रा पॉइंट आता है याद किया, तो बिल्कुल आता है कि भाई इसे यूनेस्को, इसे यूनेस्को ने, है ना, इसे यूनेस्को ने अपनी विश्व विरासत सूची में, वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से क्या किया है, विरासत सूची में शामिल किया है, सूची में शामिल किया है। बात समझ गए आप लोग क्या? बहुत अच्छी बात। देखो मैंने कहा प्रश्न, मैंने कहा कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए, या मैंने कहा एक प्रश्न को कितने डायमेंशन में पूछा जा सकता है, चार पांच डायमेंशनों में पूछा जा सकता है। कौन कौन से डायमेंशन है कि भीमबेटका की चर्चा कीजिए, भीमबेटका का उल्लेख कीजिए, भीमबेटका के बारे में बताइए और भीमबेटका पर प्रकाश डालिए। इतने तरह से हमने एक प्रश्न को ही बताया और इसका आंसर क्या होगा, तो हमें पहले कुछ कीवर्ड पता होना चाहिए कि वह स्थल है कहाँ, वह साइट कहाँ पर है, किस काल की है, मतलब वह साइट किस काल की है, यानी समय पीरियड पूछ रहा है, टाइम पीरियड पूछ रहा है। तो हम सबसे पहले किसको बताएंगे, टाइम पीरियड बताएंगे। फिर हम लोकेशन बताएंगे, स्थल बताएंगे कि लोकेशन है कहाँ, मध्य प्रदेश के रायसेन डिस्ट्रिक्ट में है, दो पॉइंट। तीसरा पॉइंट हम क्या बताएंगे कि उसकी डिस्कवरी किसने की थी, उन्नीस सौ अट्ठावन में बी एस वाकणकर महोदय ने की थी। और इसके बाद चौथा पॉइंट क्या बताएंगे हम, इससे प्राप्त रिसीव रिमाइंड समय क्या प्राप्त हुए, शैलचित्र प्राप्त हुए हैं। और पांचवा पॉइंट कि इसे यूनेस्को ने अपनी वर्ल्ड हेरिटेज साइट में शामिल किया है। कितना बेहतरीन रहा। अगर आपको किसी भी दो नंबर के अगर प्रश्न को लिखना है, अगर कोई प्रश्न आपका टू मार्क का आ रहा है और कोई साइड आ रही है, कोई भी स्थल आ रहा है, चाहे वो स्टोन एज का हो, चाहे वो स्टोन एज का हो और चाहे वो इंडस वैली सिविलाइजेशन का हो, कोई भी हो, तो उसके बारे में आपको चार पांच पॉइंट याद होने चाहिए किसी भी स्थल के बारे में कि भाई हम स्थल लिख रहे हैं या स्थल पढ़ रहे हैं, चाहे वो इंडस वैली का हो और चाहे वो स्टोन एज का हो। तो किसी भी स्थल के बारे में अगर जब आपको पढ़ना रहता है तो आप देखेंगे वो कब या किस काल का है। टाइम पूछ रहा है, किस काल का लिखेंगे सबसे पहले, किस काल का। फिर उसके बाद हम बताएंगे कि वह अवस्थित कहां पर है, कहां है वो, उसका हम लोकेशन बताएंगे कहां पर पड़ता है वो। उसके बाद हम बताएंगे उसकी खोज, अगर पता है तो बता दो, बड़ी अच्छी बात है, या फिर उसका एक्सकेवेशन, उत्खनन किसने कराया है ये बता दो, या इसकी खोज या इसका उत्खनन, ये इंडस वैली में आपको काम देगा उत्खनन के बारे में। या फिर यहां से हमें क्या कोई रिवर है, या अगर कोई रिवर है तो आप नदी बता दो, अगर कोई आपको नदी पता है तो नदी बता दो। और इसके बाद हम अंतिम पॉइंट क्या लिखेंगे, वहां से प्राप्त सामग्री। और इस तरह से हम लोग क्या करेंगे, इन किसी भी स्थलों को हम क्या कर सकते हैं, लिख सकते हैं। अगर हम आपसे कहें कि भाई सोहन घाटी, अगर सोहन घाटी की बात की जाएगी तो कहां पर है? अब देखो सोहन घाटी की अगर हमें चर्चा करना है, सोहन घाटी की, जैसे मद्रास कल्चर की बात की वैसे ही अगर सोहन कल्चर की बात कर ले तो इन पॉइंटों पे इस घाटी को रख दो। जैसे कहां पर है, सॉरी किस काल का है, लोअर पैलियोलिथिक सोहन घाटी पाकिस्तान में है, ठीक है। और उसे पीटर डी टेरा 1928 में से डिस्कवर किया, पीटर डी टेरा। नदी इंडस वैली की सहायक सोहन नदी, रिसीव रिमाइंस चापर चापिंग पेबुल, कहानी समझ में आ रही है कि नहीं आ रही है? तो इस तरह से किसी भी साइड की आप बात करोगे तो यहां पर आप क्या रखोगे, यही रखोगे, ठीक है। अब ऐसे ही जैसे एक प्रश्न पूछ लिया आपसे कि लोथल की चर्चा करें तो लोथल को भी बताओगे अगर इंडस वैली का साइट है, किसी भी कालखंड का साइट आ जाए तो लोथल की चर्चा करें तो लोथल किस काल का है, तो आप बताओगे आईवीसी इंडस वैली सभ्यता का है। कहां पर है तो आप बताओगे गुजरात में है। खोजा किसने, आर एस राव साहब ने। उत्खनन आर एस राव साहब। नदी भोगवा, भोगवा नदी। प्राप्त सामग्री आप जानते हो, यहाँ से डॉकयार्ड मिला है, मेसोपोटामिया की मोहर मिली है, जले हुए चावल बाजरे के साक्ष्य मिले हैं, यज्ञ कुंड मिले हैं, ताबीज मिले हैं, ठीक है ना। और पंचतंत्र वाले जो चित्र हैं, प्यासे कौवे, चालाक लोमड़ी की कहानी, ये सारी चीजें आपको यहाँ से देखने को मिलती हैं। समझ में आ रहा है ना। और इसका जो हमने बात की आपसे कि भीमबेटका की चर्चा करना है तो भीमबेटका को किस तरह से आपको लिखना था, जो हमने उधर समझाया था वही इधर एक्सप्लेनेशन आपको यहाँ पर देखने को मिल रहा है, ठीक है। मध्य पाषाणकालीन है ना, उच्च पुरापाषाण मध्य पाषाणकालीन स्थल है, उन्नीस सौ अट्ठावन में बी एस बाकड़कर महोदय ने इसे खोजा था और यहाँ से प्राचीनतम शैल चित्र है ना के प्रमाण मिलते हैं। यूनेस्को ने इसे वर्ल्ड हेरिटेज साइट में से शामिल किया था। आई होप आप समझ पाए होंगे, ठीक है। अब इसके बाद अगर हम और किसी प्रश्न की बात करें तो वैदिक काल के एक साइड की बात करते हैं, वैदिक काल की एक साइड की बात करते हैं, सॉरी वैदिक काल का एक प्रश्न है ये, और वैदिक काल का जो प्रश्न है वैदिक देवता इंद्र के बारे में बताइए। अगर मेरे प्यारे साथियों अगर आपने प्रश्न देखे होंगे वैदिक काल से, तो वैदिक काल से जो प्रश्न बने हैं वो किससे बने हैं, अधिकतम धर्म से बने हैं या फिर जो डेमोक्रेटिक संस्थाएं थी जैसे सभा, जैसे समिति, जैसे विदत, यहां से प्रश्न बने हैं। ये प्रश्न बने, सभा समिति का महत्व बताइए, विदत का महत्व बताइए, ठीक है। तो आप बताओगे डेमोक्रेटिक संस्थाएं थी, इनका उपयोग ये था, इनका उपयोग है ना, सबसे प्राचीन संस्था थी, सभा का आठ बार, समिति का नौ बार, है ना। तो इस तरह से आप क्या बताओगे, इनके महत्व को बताओगे कि ये क्या करती थी, दैनिक कार्यों में अपनी महत्वपूर्ण भूमिका निभाती थी। ये राजा यानी जो जो सरदार होता था, राजा होता था, उसकी क्या करती थी, ये मदद करती थी, ठीक है ना। और इसी तरह से धर्म धर्म के क्षेत्र में एक देवता थे वरुण।
देवता वरुण के बारे में पूछा था यहाँ पर। तो हो सकता है वैदिक काल में देवता वरुण के बारे में पूछा हो तो आपको अन्य देवताओं के बारे में भी याद होना चाहिए। हो सकता है आपसे अग्नि के बारे में पूछ लिया जाए, हो सकता है आपसे इंद्र के बारे में पूछ लिया जाए, समझ रहे हो ना। हो सकता है आपसे कह दिया जाए कि पृथ्वी के देवताओं की चर्चा करो, अग्नि है, बृहस्पति है, अग्नि का काम क्या है। ऋग्वेद के सभी मंडलों की जो शुरुआत होती है अग्नि की उपासना से होती है। तो साथियों यहाँ पर जो बात की जा रही, दो नंबर में प्रश्न लिखेंगे तो कम से कम आपको तीन से चार पॉइंट याद होने चाहिए। और जो दो नंबर का जो प्रश्न होता है तीस शब्द में होता है। शब्द कितने होने चाहिए? तीस शब्द होने चाहिए। ये आयोग की रिक्वायरमेंट है कि अधिकतम तीस शब्द होने चाहिए। लेकिन मैं आपसे ये कहूंगा तीस की जगह आप क्या करें, अट्ठाईस या फिर सत्ताईस शब्दों में उसे समेट दें। प्रत्येक प्रश्न में अगर आप दो से तीन शब्द बचाओगे और चार नंबर वाले में पांच शब्द बचाओगे, आठ नंबर वाले में कम से कम दस शब्द बचाएं, तो इस तरह से आप क्या कर सकते हो, अधिकतम प्रश्न सॉल्व कर सकते हो। कहानी समझ रहे हो ना? ठीक। तो यहाँ पर अगर देवता इंद्र के बारे में बात की जाए तो मैंने कहा कम से कम आपको तीन पॉइंट याद होने चाहिए, ठीक है ना। तीन पॉइंट कैसे याद होना चाहिए? अगर इंद्र की बात की जाए तो आप जानते हो इस बात को कि इंद्र जो है ऋग्वैदिक काल के एक महत्वपूर्ण देवता थे। कितने? एक महत्वपूर्ण देवता थे। किस काल के? ऋग्वैदिक काल के एक महत्वपूर्ण देवता थे। और इनको कितने सूक्त समर्पित हैं? तो ये किस काल के हैं? पहले बात, ये ऋग्वैदिक काल के हैं, ये ऋग्वैदिक काल के देवता हैं, ऋग्वैदिक काल के प्रमुख प्रमुख देवता हैं ये। उसके बाद दूसरा पॉइंट क्या होना चाहिए? इन्हें ऋग्वेद में दो सौ पचास सूक्त क्या हैं, समर्पित हैं, डेडिकेट किसको किए गए? इंद्र को किए गए हैं। और उसके बाद इनको किन किन नामों से जाना जाता है? जैसे मार्टिन व्हीलर और गार्डन चाइल्ड ने क्या कहा था कि भाई जो इंडस वैली सभ्यता है उसके पतन के लिए कौन जिम्मेदार हैं? इंद्र जिम्मेदार हैं या आर्य जिम्मेदार हैं। तो इनको यहाँ पर किस नाम से जाना गया है? इनको पुरंदर के नाम से जाना गया। किस नाम से? पुरंदर। पुरंदर का अर्थ क्या होता है? दुर्गों का नष्ट करने वाला, दुर्गों को नष्ट करने वाला, दुर्गों को नष्ट करने वाला। तो क्या लिखोगे आप? इन्हें पुरंदर कहा गया है। और इन्हें किसका देवता माना गया है? इन्हें वर्षा का देवता माना गया है। इन्हें किसका? इन्हें वर्षा का देवता माना गया है, ठीक है ना। इन्हें वर्षा का, इन्हें देवता माना गया है, ठीक है ना। इन्हें वर्षा का देवता माना गया। कहानी समझ रहे हो? तो अब इस तरह से इंद्र के बारे में जब बात की जाएगी कि इंद्र के बारे में बताइए तो क्या बताओगे? ऋग्वैदिक काल के प्रमुख देवता थे, दो सौ पचास सूक्त समर्पित हैं, इन्हें पुरंदर कहा गया है और इन्हें वर्षा का देवता कहा गया है, समझ रहे हो। और इनका जो प्रिय पेय पदार्थ था सोम, ठीक है ना, इसका ये क्या करते थे, पान करते थे, ठीक है ना। तो इस तरह से आप इनको बताओगे, ठीक है ना। और इन्हें सोम का पान करने के कारण इन्हें सोमापा भी कहा जाता है। तो आप यहाँ पर इस प्रश्न का जवाब इस तरह से आप क्या कर सकते हो, देख सकते हो कि इंद्र आर्यों के मुख्य देवता थे। ऋग्वेद में इन्हें 250 सूक्त समर्पित थे और इनको पुरंदर अर्थात दुर्गों को नष्ट करने वाला और वर्षा का देवता एवं सोमापा भी कहा जाता है। कहानी समझे कि नहीं? मतलब दो नंबर के प्रश्न में जब भी आपसे दो नंबर का प्रश्न पूछा जाएगा तो आप क्या उसका कोई परिचय की बात नहीं करेंगे, आप पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे, है ना, एकदम पॉइंट टू पॉइंट बात करेंगे। जब दो नंबर में पूछा जाए, अधिकतम लिखें चार पॉइंट, दो नंबर के प्रश्न में चार पॉइंट लिखें। अगर आपको तीन आ रहे हैं तब भी कोई दिक्कत की बात नहीं है, और इसमें टू में टू आपको मार्क मिलने वाले हैं। कहानी समझे? क्लियर, बहुत बढ़िया। तो ये वैदिक काल में देवताओं से प्रश्न बनता है और देवताओं के बारे में आपको क्या कहना है, याद रखना है। हो सकता है आपसे चार नंबर या आठ नंबर में प्रश्न पूछ ले कि ऋग्वैदिक कालीन या वैदिक कालीन या उत्तर वैदिक कालीन, अगर सबको पूछ रहा है, अगर वैदिक कालीन धर्म की बात कर रहा है तो ऋग्वैदिक कालीन उत्तर वैदिक कालीन दोनों को मिला के करोगे कि भाई दोनों में डिफरेंस क्या आ रहा है, ठीक है ना। और केवल ऋग्वैदिक कालीन धर्म की बात कर रहा है तो उसकी क्या विशेषताएं थी, कौन महत्वपूर्ण देवता थे, वहां पर आप एक चार्ट के माध्यम से समझा सकते हो, ठीक है, ओके। इसके बाद एक प्रश्न बनता है, एक प्रश्न बना था दो नंबर में, हम बात कर रहे हैं, हम क्या समझाने का प्रयास कर रहे हैं कि दो नंबर के प्रश्न में आप क्या करेंगे, कम से कम चार पॉइंट याद रखें और पॉइंट टू पॉइंट आपको लिखना है। जो डिमांड है प्रश्न की वही उसी के अकॉर्डिंग आपको क्या करना है, अपना आंसर राइटिंग करना है, ठीक है ना। यहाँ पर क्या बात की जा रही है, एक प्रश्न बना था महावीर स्वामी से जुड़े हुए तीर्थ स्थलों की या उनसे जुड़े हुए संबंधित स्थलों की चर्चा करो। तो हो सकता है इस बार महात्मा बुद्ध से संबंधित स्थलों को पूछ ले दो नंबर में। एक बात जान लेना मेरे भाई, इस बार इंडस वैली, वैदिक सभ्यता, जैन धर्म, बौद्ध धर्म और मगध, मौर्यकाल और आपसे गुप्त काल हमेशा प्रश्न पूछे और ये बहुत ही प्रिय सब्जेक्ट है और प्रिय सेक्टर है आपके आयोग का जो प्रश्न यहाँ से पूछता है, ठीक है। हाँ, तो महात्मा बुद्ध के जीवन से जुड़े हुए स्थलों को अगर आप कैसे लिखेंगे तो सबसे पहले ये कुछ करना ही नहीं है। आपने महात्मा बुद्ध को जब पढ़ा होगा तो भाई महात्मा बुद्ध के बारे में आपने जन्म देखा होगा कि कहाँ पर हुआ था। आप जन्म की बात करोगे कि भाई इनका जन्म कहाँ पर हुआ था, लुम्बिनी, है ना, और कहाँ पड़ता है ये, नेपाल की तराई में, नेपाल की तराई में पड़ता है। एक स्थल क्या हो गया, लुम्बिनी हो गया। फिर उसके बाद इन्हें ज्ञान की प्राप्ति कहाँ हुई, ठीक है ना, इनको इनको नॉलेज है ना, इनलाइटमेंट कहाँ पर प्राप्त हुआ था, तो आप क्या बताओगे, बोध गया। तो ये भी स्थल इनसे जुड़ा हुआ है कि नहीं है। फिर उसके बाद जब आपने देखा कि इन्होंने प्रथम उपदेश कहाँ दिया, प्रथम उपदेश इन्होंने कहां पर दिया? तो प्रथम उपदेश कहां दिया था? आप सबको पता है, सारनाथ में दिया था ना, सारनाथ। और सारनाथ का महत्व पूछा था, आपको याद होगा। और सारनाथ का महत्व में क्या लिखेंगे कि भाई यहाँ से पहले इसको समझ लेते हैं, महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए स्थलों की चर्चा करो। जन्म लुम्बिनी में, ज्ञान बौद्ध गया में, और प्रथम उपदेश सारनाथ में दिया था। और ज्ञान प्राप्ति के आठवें वर्ष, आठवें वर्ष कहाँ पर जाते हैं ये? <coughs> आठवें वर्ष ये कहाँ जाते हैं? ये जाते हैं वैशाली। और यहीं पर महिलाओं को संघ में प्रवेश देते हैं कि नहीं देते हैं? तो वैशाली याद रखोगे। यहीं पर आम्रपाली नाम की एक नर्तकी थी, उसे बौद्ध धर्म में दीक्षा देते हैं कि नहीं? और अपनी मौसी प्रजापति गौतमी को भी बौद्ध धर्म में यहीं प्रवेश देते हैं। आपने नाम सुना होगा, महात्मा बुद्ध ज्ञान प्राप्ति के बीसवें वर्ष कौशल गए थे। तो कौशल आप याद रखेंगे, ठीक है, कौशल याद रखेंगे। और यहाँ पर एक नाम सुना होगा आपने, अनाथ पिंडक। कितने नाम मैं बता दूं आप, लुम्बिनी, बौद्ध गया, वैशाली, है ना, राजगृह, राजगृह, कपिलवस्तु, ठीक है ना, ये सारे के सारे स्थल आपको यहाँ पर देखने को मिलेंगे, ठीक है ना, और कौशाम्बी। तो इस तरह से आप क्या करोगे, महात्मा बुद्ध से जुड़े हुए स्थलों की आप क्या करोगे, चर्चा कर, पॉइंट टू पॉइंट, कुछ नहीं, जो मांगा है वैसा ही हमको लिख देना है, हमको कोई भूमिका दो नंबर में नहीं बनानी है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है ना भाई। चर्चा करना है, उल्लेख करना है, व्याख्या तो कराई नहीं जा रही है ना, एक्सप्लेनेशन नहीं कराया जा रहा आपसे, ठीक है। और दो नंबर में नहीं, केवल चर्चा और उसके बारे में ही पूछता है, इस बात को ध्यान रखना। और आप जितना हो सके अभी कम से कम जो लोग मेरे प्यारे साथी जो Mains दे रहे हैं, कम से कम पर डे दस पेज लिखें आप लोग, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या देखो, बौद्ध गया, सारनाथ, कुशीनारा, है ना, कुशीनारा जब ये इनकी जो मृत्यु हुई थी ना, तो इसके तरह से यहाँ पर वैशाली, श्रावस्ती, ठीक है ना, श्रावस्ती में कहा जाता है कि महात्मा बुद्ध ने अपने सर्वाधिक उपदेश दिए। सर्वाधिक उपदेश कहाँ पर दिए थे? श्रावस्ती में उन्होंने सर्वाधिक उपदेश दिए थे, ठीक है ना। तो इस तरह से आप देखोगे सबसे ज्यादा महात्मा बुद्ध के बहुत ढेर सारे स्थल हैं, दो नंबर में पांच छह स्थल आप क्या कर दो, चिपका दो, ठीक है। उसके बाद चार नंबर के प्रश्न की बात आती है। चार नंबर का प्रश्न कैसे बनेगा, एक बात फिर समझ लें, जो हमने दो नंबर के प्रश्न की बात की है, तो दो नंबर के जो हमने प्रश्न की बात की उसमें कोई इंट्रो नहीं देना है, कम से कम तीन चार पॉइंट याद रखें और सीक्वेंस का पालन जरूर करें, ठीक है ना। अगर किसी स्थल के बारे में पूछा है तो सबसे पहले वहां सीक्वेंस की बात करें, क्या कि वो स्थल कहाँ पर है, किस नदी के किनारे है, डिस्कवर किसने किया है, एक्सकेवेशन किसने कराया, रिसीव रिमाइंस वहां से हमें क्या प्राप्त हुए हैं, फाइनल, ठीक। हाँ, अगर किसी देवी देवता के बारे में पूछा जा रहा है तो आप बता दो, किसी शिक्षा के बारे में पूछा जा रहा है उसको आप बता दो। तो अगर हम चार नंबर की बात करें तो चार नंबर का मतलब कितना है, हमें साठ शब्द लिखने हैं। साठ यहाँ पर हमें क्या कहने हैं, यहाँ पर साठ शब्द हमको लिखने हैं। साठ शब्द मतलब एक लाइन, आपको ये लाइनें अगर दी जा रही है यहाँ पर कॉपी पे आपकी लाइनें फिक्स होती हैं, आप ये बात जानते ही हो, ठीक है ना। तो ये अगर आपकी लाइनें हैं और वैदिक कालीन समाज, वैदिक कालीन समाज मतलब ऋग्वैदिक कालीन, यहाँ तो प्रश्न हमारा है ऋग्वैदिक कालीन समाज। तो आपको मेरे प्यारे साथियों पता होगा कि जो वैदिक सभ्यता थी, वैदिक जो सभ्यता थी, इस सभ्यता का टाइम पीरियड आपको पता होगा अच्छे से कि भाई 1500 बीसी से लेकर के ये टाइम पीरियड सिक्स सेंचुरी बीसी रहता है। और इस सभ्यता को हमने दो भागों में विभाजित किया था, एक था ऋग्वैदिक टाइम पीरियड और एक लेटर वैदिक टाइम पीरियड। तो ये क्या है? ऋग्वैदिक टाइम पीरियड, ऋग्वैदिक काल है यहाँ का। और आपने इधर पढ़ा होगा उत्तर वैदिक, लेटर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर जो ऋग्वैदिक काल है इसका टाइम पीरियड 1500 बीसी से लेकर के 1000 बीसी था, और ये उत्तर वैदिक काल वाला 1000 बीसी से लेकर के क्या था, 600 बीसी था। तो ये जो समाज पूछ रहा है, ऋग्वैदिक कालीन जो समाज पूछ रहा है वो इस काल का समाज पूछ रहा है, मतलब कि 1500 बीसी से लेकर के 1000 बीसी के बीच में यहाँ पर क्या पूछा है, समाज पूछा है। और आपको ये बात पता होगी कि अगर इस आप भारत की बात करेंगे यहाँ पर, तो ऋग्वैदिक काल में जो लोग जो थे, यानी जो आर्यंस थे, ये कहाँ पर बसे हुए थे? ये सप्तसैंधव प्रदेश में बसे हुए थे। कहाँ पर? सिंधु एवं उसकी सहायक नदियों के क्षेत्र में यहाँ पर क्या थे, ये बसे हुए थे, ठीक है ना। इधर इन क्षेत्रों में ये क्या थे, बसे हुए थे यहाँ पर ऋग्वैदिक काल में। और इनकी हमें जानकारी कहाँ से मिलती है? ऋग्वेद से मिलती है, समझना। तो ऋग्वेद को आधार बना के हम यहाँ क्या कर रहे हैं, ऋग्वैदिक काल के समाज की चर्चा कर रहे हैं। तो यहाँ पर देखो ऋग्वेद में कृषि का उल्लेख कम है, पशुपालन का ज्यादा है। तो जहाँ पर भी पशुपालन अगर आपको मिल जाए तो वहाँ के समाज को आप कैसा बताओगे कि समाज कबिलाई था, ठीक है ना। तो सबसे पहले हम यहाँ की अगर बात करें, ऋग्वैदिक काल के समाज की बात करें, तो यहाँ पर पहला पॉइंट हमारा कौन सा होगा? पहला पॉइंट होगा कि सभी लोग क्या थे, समाज कैसा था, पितृसत्तात्मक, पैट्रियोटिक सोसाइटी, पितृसत्तात्मक, पितृसत्तात्मक समाज था। पितृसत्तात्मक समाज है तो मतलब पुरुष प्रधान समाज है वहां पर। और उसके बाद यहाँ पर देखोगे सभी लोग जो थे कैसे थे, कर्म के आधार पर, यहाँ पर कर्म के आधार पर लोग बटे हुए थे, ठीक है ना। और उसके बाद क्या बताओगे कि यहाँ पर संयुक्त परिवार की अवधारणा थी। कैसी? संयुक्त परिवार की यहाँ पर अवधारणा थी। और परिवार के सभी सदस्य क्या कहलाते थे? विष कहलाते थे। परिवार के सभी सदस्य क्या कहलाते थे? विष, है ना। और उसके बाद यहाँ पर, उसके बाद अगर यहाँ पर और बात की जाए तो ये समाज कैसा था? कबिलाई समाज था। और इसमें महत्वपूर्ण भूमिका किसकी थी? पशुपालन की थी। किसकी भूमिका थी? महत्वपूर्ण भूमिका पशुपालन की थी। और इस काल के अगर समाज में हम महिलाओं की बात करें यहाँ पर अगर हम महिलाओं की बात करें समाज में, तो आज तक के इतिहास में, आज तक के इतिहास की मैं बात कर रहा हूँ, वैदिक काल से लेके, सॉरी उत्तर वैदिक काल से लेके आज तक के इतिहास की बात कर रहा हूँ कि महिलाओं की सबसे अच्छी कंडीशन इसी ऋग्वैदिक काल में थी। मतलब यहाँ पर किसी भी तरह के पर्दा प्रथा की जानकारी नहीं मिलती है, यहाँ किसी भी प्रकार के सती प्रथा की जानकारी नहीं मिलती है, और यहाँ किसी भी प्रकार के चाइल्ड मैरिज की जानकारी, बाल विवाह की जानकारी यहाँ से नहीं मिलती है। कहानी समझ पा रहे हो ना? और यहाँ पर महिलाओं को स्वयंवर करने का क्या था, स्वयंवर करने का अपनी मर्जी से सोचो, अपनी मर्जी से लड़की विवाह कर सकती है, इससे बड़ी बात क्या हो सकती है। यहाँ पर इन्हें शिक्षा का अधिकार था। किसका? यहाँ पर इनको शिक्षा का अधिकार था। नाम आपने सुना होगा, घोषा, निपाला, विस्वारा, ये जो वे विदुषी इंटेलेक्चुअल महिलाएं हैं जिन्होंने क्या किया था, वैदिक कालीन मंत्रों की रचना की थी। कितनी बड़ी बात है, ठीक है ना। आपने गार्गी याज्ञवल्क्य जैसे संवाद आपने सुने होंगे, ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या शिक्षा का यहाँ पर महिलाओं का अधिकार है, स्वयंवर का अधिकार है, बाल विवाह नहीं है, सती प्रथा नहीं है, पर्दा प्रथा नहीं है। तो यहाँ पर महिलाओं की कंडीशन कैसी थी, बहुत अच्छी थी। इस पॉइंट को जरूर मेंशन करेंगे। उसके बाद समाज में दासता तो थी, समाज में दासता थी, लेकिन दासों के साथ बहुत अच्छा व्यवहार किया जाता था। बात समझना इस बात को, ठीक है ना। उसके बाद समाज में विधवा विवाह का उल्लेख तो नहीं मिलता, लेकिन नियोग प्रथा बाद के काल में, जैसे नारद और पराशर स्मृतियां हैं उत्तर वैदिक काल में, वो लोग कहते हैं कि विधवा विवाह है ना गुप्त काल के समथिंग होता था, लेकिन यहाँ पर हम बात कर रहे हैं ऋग्वैदिक काल की, तो उनका कोई मतलब ही नहीं है विधवा विवाह की। तो यहाँ पर क्या नियोग प्रथा, समाज में नियोग प्रथा प्रचलित थी, ठीक है ना। नियोग प्रथा क्या थी, प्रचलित थी यहाँ पर। और एक अंतिम पॉइंट आप क्या लिख सकते हो कि बाद के काल में ऋग्वैदिक के, ऋग्वेद के दसवें मंडल में के पुरुष सूक्त में, यहाँ पर क्या पुरुष सूक्त में यहाँ पर किसका सिंबॉलिक रूप से वर्ण विभाजन का उल्लेख मिलता, वर्ण व्यवस्था का उल्लेख मिलता, लेकिन ये अप्लाई नहीं थी, ठीक है ना। तो इस तरह से आपको क्या कहना है, ऋग्वैदिक काल के समाज को, ऋग्वैदिक काल का समाज पूछा जाए, ऋग्वैदिक काल का लिखा आपने। अगर आपसे किसी और काल का समाज पूछा जाए, गुप्त काल का समाज पूछ लिया जाए, मौर्य काल का समाज पूछ लिया जाए, दक्षिण भारत के इतिहास का समाज पूछ लिया जाए, तो आप क्या करोगे? समाज देखो पहले क्या कबीले में बटा हुआ है या वर्ण में बटा हुआ। अगर स्थायी समाज है तो वहां पर वर्ण व्यवस्था लागू होगी, अगर समाज कबीलाई है तो वहां पर समानता की बात की जाती है, इस बात को ध्यान रखना, ठीक है ना। तो यहाँ का जो समाज है ऋग्वैदिक काल का समाज है ना, देखोगे आप प्रारंभ में कबीलाई की तरफ दिखता है, लेकिन बाद में कैसा वर्ण व्यवस्था हमें यहाँ दिखाई देती है। फिर जब वर्ण व्यवस्था होगी तो सबसे अच्छी कंडीशन किसकी होगी, ब्राह्मण की। सबसे निम्न कंडीशन किसकी होगी, शूद्रों की होगी। फिर देखा जाएगा दास प्रथा है कि नहीं है, छुआछूत है कि नहीं है, ठीक है ना, और क्या व्यवसाय के आधार पर अनेक नई जातियों का उदय हो रहा है कि नहीं हो रहा है, महिलाओं की कंडीशन कैसी है।
है ना। महिलाओं की कंडीशन समझना है तो इन्हीं पॉइंटों को क्या करना है, आपको ध्यान रखना है कि शिक्षा का अधिकार है, संपत्ति का अधिकार है कि नहीं है, है ना, बाल विवाह हो रहे हैं क्या, विधवाओं की कंडीशन कैसी है, ठीक है ना, क्या बहुविवाह हो रहे हैं यहाँ पर। तो ऋग्वैदिक काल में बहुविवाह हो रहे थे, पत्नी भी बहुविवाह कर रही थी, पुरुष भी बहुविवाह कर रहे थे, इस बात को ध्यान रखना। और इसका अगर आंसर ड्राफ्ट करना है तो आप क्या करोगे, ऋग्वैदिक कालीन समाज जो है चार नंबर में, अब चार नंबर में समाज पूछा है तो आप क्या लिखोगे, ऋग्वैदिक काल के समाज की चर्चा करो, तो आप डायरेक्ट डालोगे ऋग्वैदिक काल का समाज, बस इतना डालोगे। अब डायरेक्ट लिखोगे यहाँ का समाज कैसा था, कबीलाई समाज था, और समाज जो था कबीलाई समाज होने के साथ साथ समाज पितृसत्तात्मक था, और पिता अपने बेटे बेटियों को क्या कर सकता था, बेच सकता था, उन पर उसका संपूर्ण अधिकार था, ठीक है ना। और सबसा जो परिवार होता है समाज की सबसे छोटी इकाई थी, ठीक है ना, मूल इकाई थी, और संयुक्त परिवार की यहाँ अवधारणा थी। और यहाँ पर समाज के अनेक ऊंचे नीचे, है ना, यहाँ पर कोई भी आपको यहाँ पर डाइवर वो विभाजन नहीं देखने को मिलेगा, सभी एकजुट रहते थे, ठीक है ना। यहाँ पर अनेक महिलाएं थी, घोषा, निपाला, विस्वारा, जो हम चर्चा कर चुके हैं। महिलाओं को वर चुनने का अधिकार था, राजनीतिक जो गतिविधियां थी सभा समिति में भाग लेने का अधिकार था, सदास प्रथा थी, समाज में नियोग प्रथा प्रचलित थी। तो इन चीजों को क्या करोगे आप, डिस्कस करोगे, कहानी समझ गए, और एकदम पॉइंट टू पॉइंट क्या करेंगे आप, लिखते चले जाएंगे, ठीक है। <coughs> अब बात आती है बौद्ध धर्म की। अब आठ नंबर का प्रश्न कैसे लिखोगे, चार नंबर के प्रश्नों में क्या पूछ सकता है भाई, चर्चा की थोड़ा विस्तार दे दो, दो नंबर के प्रश्न को, तो वो चार नंबर में बन जाएगा। और चार नंबर का जो प्रश्न है वो वैदिक काल से बनता है, बौद्ध काल से बनता है, मौर्यों से बन सकता है, बना भी है, गुप्त काल से बन सकता है। तो चार नंबर का जब प्रश्न बनता है कि भाई प्रश्न की प्रकृति क्या है, प्रकृति पर डिपेंड करता है कि भाई व्याख्या करनी है तो भैया एक्सप्लेन कर दो, पॉइंट टू पॉइंट लिखना है, कोई एक्स्ट्रा मटेरियल नहीं लिखना है। जिस तरह हमने समाज की बात की तो हमने समाज के कुछ वर्गों की बात की, समाज में होता क्या है, समाज में क्या वर्ण व्यवस्था है, समाज में क्या दासता है, समाज में क्या बहुविवाह है, समाज में क्या विधवा विवाह है, समाज में क्या पितृसत्तात्मक समाज है, ठीक है ना। और इन तत्वों को मिलाकर के एक समाज बनता है, और उसी समाज को हमने क्या किया यहाँ पर बताने का प्रयास किया है, ठीक है, बहुत बढ़िया। अब जो आपका सबसे प्रिय है ना, ऐसा लगता है कि छत्तीसगढ़ आयोग में है ना, जो आयोग है उस आयोग की बौद्ध धर्म और जैन धर्म एक प्रेमिका है, तो उसी तरह से इतना चाहता है ये बौद्ध धर्म और जैन धर्म को, यहाँ से हर वर्ष प्रश्न बनता ही बनता है, ठीक है ना। कभी आपसे प्रश्न बनेगा कि बौद्ध संगीतियों की चर्चा करो, कभी आपसे प्रश्न बनेगा पिटक की चर्चा करो, कभी आपसे प्रश्न बनता है कि जैन धर्म बौद्ध धर्म की समानता की चर्चा करो, कभी प्रश्न बनता है कि भाई उनमें डिफरेंस क्या है उनकी चर्चा करो, ठीक है ना। बहुत मस्त टॉपिक है और बहुत आसान टॉपिक है, समझना इस बात को। मैंने एक प्रश्न दिया है कि बौद्ध धर्म के उदय और बौद्ध धर्म के उसकी लोकप्रियता यानी कारणों की चर्चा करो। यहाँ पर एक तो हमने कहा कि बौद्ध धर्म का उदय क्यों हुआ, आठ नंबर में प्रश्न है, और एक इसका लोकप्रिय, लोकप्रिय पब्लिसिटी क्यों मिली इसे।
लोकप्रिय। तो इसको कैसे लिखोगे? उदय के कारण क्या थे? तो उदय के कारण कुछ रहे होंगे, उदय के कुछ कारण रहे होंगे। पॉइंट टू पॉइंट लिखना। आठ नंबर के प्रश्न में क्या लिखोगे? बौद्ध धर्म के उदय एवं उसकी लोकप्रियता के अनेक कारण जिम्मेदार थे, जैसे। इंट्रो क्या हो गया? बौद्ध धर्म के उदय एवं इसकी लोकप्रियता के लिए अनेक कारण जिम्मेदार थे, जैसे। कहानी क्लियर है? बहुत बढ़िया। तो यहाँ पर क्या है? लोकप्रियता के उदय के कारण क्या है और उसके उदय के कारण क्या है? दो चीजें पूछ रहा है चार नंबर आठ नंबर के प्रश्न में, एक तो उसका उदय पूछ रहा है, दूसरा उसकी पब्लिसिटी पूछ रहा है, ठीक है। <coughs> ठीक है ना। तो यहाँ पर क्या है? यहाँ पर है उदय, ठीक है। तो हमने कहा उदय के कुछ कारण होंगे। तो एक बात आपको बता दें, शायद अगर आप लोग पढ़े होंगे कि भाई जब आपने उत्तर वैदिक काल पढ़ा होगा, जब आपने उत्तर वैदिक काल पढ़ा होगा तो उत्तर वैदिक काल में आपने क्या पढ़ा होगा यहाँ पर कि भाई जो समाज था, समाज को आपने देखा होगा कि भाई समाज यहाँ का जाति के आधार पर यानी जन्म के आधार पर हो गया था। जन्म यानी यहाँ पर कैसा हो गया था? वर्ण के आधार पर हो गया। चार वर्ण यहाँ पर। सबसे अच्छी कंडीशन किसकी है? सबसे अच्छी कंडीशन यहाँ पर ब्राह्मण की है, और यहाँ पर सबसे निम्न किसे माना गया? शूद्र को माना गया। कहानी क्लियर? बहुत बढ़िया। समाज के बारे में यहाँ पर देखोगे एकदम समाज कैसा होने लगा है, समाज वर्ण पर आधारित हो गया, जन्म पर आधारित हो गया, समाज में जटिलताएं बहुत ढेर सारी आ गई यहाँ पर, ठीक है ना। अब यहाँ पर महिलाओं के अधिकारों में भी क्या होने लगा, जो महिलाएं थी, महिलाओं के महिलाओं के अधिकारों में भी क्या होने लगी, गिरावट होने लगी, ठीक है ना। उन्हें सिर्फ चूल्हे चौके तक संभालने की बात की गई है। और आपने याज्ञवल्क्य गार्गी संवाद के बारे में पढ़ा होगा, तो जब याज्ञवल्क्य और गार्गी के बीच में संवाद होता है तो गार्गी जीतती हैं, याज्ञवल्क्य थोड़ा सा पराजित होने लगते हैं। तो याज्ञवल्क्य गार्गी से क्या कहते हैं, खामोश हो जाओ नहीं तो तुम्हारा सर धड़ से अलग कर देंगे। इसका मतलब क्या है कि वहां पर महिलाओं को निम्न समझा जाता है, ठीक है ना। एक ब्राह्मण ग्रंथ है जिसमें जब पुत्री का जन्म होता है तो उसको दुख का कारण बताया है। यहाँ पर इससे क्या स्पष्ट होता है, इससे महिलाओं की स्थिति में गिरावट देखने को मिलती है। क्लियर है? चलो, तो यहाँ पर समाज देखेंगे, वर्ण में था, चार वर्णों में था, समाज में जटिलताएं आने लगी थी, महिलाओं की स्थिति में गिरावट आने लगी थी, और शूद्रों के साथ, दासों के साथ पहले जैसा व्यवहार नहीं किया जाता था। और यहाँ पर अगर अर्थ के क्षेत्र में देखोगे, समाज तो देख रहे हैं, उसके बाद अगर आप आर्थिक कारण भी देखेंगे, सामाजिक कारण और आर्थिक कारणों में देखेंगे कि जो वैश्य वर्ग था, वैश्य वर्ग किस पर आधारित था, व्यापार पर भैया। और व्यापार करने के लिए आप जानते हो कि जो एटमॉस्फेयर चाहिए वो शांति वाला चाहिए। कैसा चाहिए? जो एटमॉस्फेयर चाहिए वो एकदम शांति, पीसफुल एटमॉस्फेयर होना चाहिए।
एकदम शांति होनी चाहिए, वातावरण अच्छा होना चाहिए, तभी व्यापार रन करता है, ठीक है ना। लेकिन उत्तर वैदिक काल में क्या हो रहा था, धर्म की जटिलता की वजह से यहाँ पर क्या हो रहे हैं, युद्ध हो रहे हैं। अब एक बात बताओ, इजराइल और फलस्तीन के बीच में अगर आप व्यापार वाणिज्य की बात करोगे क्या सक्सेस होगा? नहीं होगा। रूस यूक्रेन की बात करोगे सफल होगा? नहीं। क्यों? क्योंकि वहां पर हिंसा ज्यादा हो रही है और व्यापार हिंसा वाले क्षेत्र में नहीं फलता फूलता मेरे भाई। तो यहाँ पर उत्तर वैदिक काल में धर्म में धर्म हो रहा है और धर्म के लिए युद्ध हो रहे हैं, जैसे अश्वमेध यज्ञ है। अब अब धर्म में, धर्म में क्या हो रहे हैं, धर्म में हो रहे हैं भैया यज्ञ। धर्म में क्या हो रहे हैं, यज्ञ हो रहे हैं। और यज्ञों में जैसे अश्वमेघ, अश्वमेघ यज्ञ हो रहा है। अब भैया किसी ने चुनौती स्वीकार कर ली घोड़े वाली कि घोड़ा हमारा अगर किसी ने पकड़ा तो उसे युद्ध में सामना करना पड़ेगा। अब ऐसे युद्ध हो रहा है और युद्ध होगा तो शांति भंग हो जाएगी, और जब शांति भंग हो जाएगी तो व्यापार वाणिज्य क्या हो जाएगा, भंग हो जाएगा। तो वैश्य वर्ग भी बेचारा परेशान था कि भाई कोई ऐसा धर्म आए, कोई ऐसा धर्म आए जो हमारे लिए शांति व्यवस्था बनाए रखे, हमारे लिए व्यापार वाणिज्य की अच्छी परिस्थितियां उत्पन्न करे। तो आर्थिक वर्ग में वैश्य वर्ग भी परेशान था और इधर सामाजिक वर्ग में महिलाएं परेशान थी कि इन्हें दोयम दर्जे का समझ लिया, शूद्र भी बेचारे को दोयम दर्जे का समझ लिया, तो ये परेशान थे। <coughs> इसके बाद एक था जिसे हमने किसान कहा, इधर एक किसान वर्ग भी था, ठीक है ना। जो किसान वर्ग है आप जानते हो किसान क्या करेगा बेचारा, कृषि करेगा। क्यों? उत्तर वैदिक काल में लोहे की प्राप्ति हो चुकी थी और आर्य जो है गंगा घाटी में आ चुके थे। रेफरेंस समझना, अगर रेफरेंस समझ गए तो प्रश्न आसान, बहुत आसान है, ठीक है। तो किसान कृषि कर रहा है और कृषि के लिए चाहिए थे भैया बैल, और बैलों को चाहिए कृषि के लिए। लेकिन इधर उत्तर वैदिक काल में क्या हो रहा है, उत्तर वैदिक काल में यहाँ पर क्या हो रहे हैं, उत्तर वैदिक काल में यहाँ पर जबरदस्त यज्ञ हो रहे हैं। और यज्ञों में इन गाय के जो बैल जो बनेंगे, यानी बछड़ों का क्या चढ़ाया जा रहा है यहाँ पर, जो बछड़े हैं, जो गाय के जो बछड़े हैं उनको क्या चला चढ़ा दिया जा रहा है यज्ञ में, बलि दे दी जा रही है उनकी, उनकी बलि दे दी जा रही है। जब गाय के बछड़े बलि चढ़ दिए जाएंगे तो फिर वो बेचारे बैल कहाँ से बनेंगे, बैल नहीं बनेंगे। तो ऐसे में किसान वर्ग भी परेशान था, वो चाहता है यार अब इस धर्म से हम बहुत तंग आ चुके हैं और भाई ऐसा धर्म आ जाए जो शांति व्यवस्था की बात करे, जो इस अहिंसा, इस हिंसा का क्या करे, विरोध करे, समाप्त करे, और उसके साथ किसकी बात करे, अहिंसा का बात करे, ठीक है ना। जहां जीवों पर दया की जाए और जो बछड़े हैं वो क्या हो जाए, बैल बने, ताकि हम क्या करें, कृषि कार्य कर पाए। कहानी क्लियर है, बहुत बढ़िया। उसके बाद धार्मिक कारण भी कुछ जिम्मेदार थे।
सॉरी, कुछ धार्मिक कारण थे। धार्मिक कारण क्या थे? जैसे ऋग्वैदिक काल का धर्म था, जो ऋग्वैदिक काल का जो धर्म था ये कितना सादगी वाला था। ऋग्वैदिक काल का धर्म पूरी तरह से यहाँ पर सादगी वाला धर्म था। कैसा था ये? सादगी वाला धर्म था। लेकिन उत्तर वैदिक काल आते आते, उत्तर वैदिक काल, उत्तर वैदिक काल आते आते यहाँ पर क्या होता है, उत्तर वैदिक काल आते ही धर्म की सादगी पूरी तरह से क्या हो जाती है, समाप्त हो जाती है। और साथियों यहाँ पर जो बात होगी, यहाँ पर कर्मकांड आ जाएंगे, यहाँ पर कर्मकांड आ जाएंगे, ठीक है ना। यहाँ पर पशुओं की बलि आ जाएगी, यहाँ पर यज्ञ जबरदस्त आ जाएंगे, यहाँ पर क्या आ जाएंगे, यहाँ पर यज्ञ आ जाएंगे जबरदस्त, यहाँ पर दान दक्षिणा आ जाएगा, यहाँ पर जो ब्राह्मण जो वर्चस्व है, यहाँ पर जो ब्राह्मण वर्चस्व है ये भी एकदम पीक पर पहुंच जाएगा। तो इस ब्राह्मणवादी वर्चस्व से लोग परेशान थे, धर्म कर्मकांड से परेशान थे, और अब लोग ऊब चुके थे कि यार ऐसे धर्म की हमको जरूरत नहीं है, हमें ऐसा धर्म चाहिए जिसमें सादगी हो और जिसमें मानवता की बात की जाए, सभी को मोक्ष के अधिकारी समझे। तो ऐसे में यहाँ पर धार्मिक कारण हो, आर्थिक कारण हो, चाहे सामाजिक कारण हो, ये सभी कारण जो हैं यानी बौद्ध धर्म और जैन धर्म के उदय के क्या थे, ये कारण थे। कहानी समझे? <coughs> सामाजिक, आर्थिक एवं राज, ये धार्मिक कारण क्या थे, उदय के लिए जिम्मेदार थे। इसके बाद बात आती है कि इसकी लोकप्रियता, इसकी अगर लोकप्रियता की आप बात करोगे तो क्यों लोकप्रिय हुआ? देखो हमारे आदरणीय प्रधानमंत्री जी जब किसी भी अपनी बात को रखते हैं जनता के सामने तो जनता उनकी बात को हाथों हाथ लेती है कि नहीं लेती है। अगर धीरेन्द्र शास्त्री की बात की जाए या अन्य जो जग्गी वासुदेव गुरु हैं या अन्य धर्म गुरुओं की बात की जाए, ये क्या है, एक, एक प्रचलित चेहरा है। कोई एक्टर या एक्ट्रेस की बात की जाए तो उनकी बात को एकदम जनता हाथों हाथ लेती है। क्यों? क्योंकि वो एक ऐसा चेहरा है जिसे हर कोई उस चेहरे से परिचित है। तो यहाँ पर महात्मा बुद्ध जब आए तो बुद्ध का जो व्यक्तित्व था, बुद्ध का स्वयं की पर्सनैलिटी, बुद्ध का जो स्वयं का व्यक्तित्व है, स्वयं का व्यक्तित्व था, इसके लिए पब्लिसिटी के लिए जिम्मेदार था। जब महात्मा बुद्ध आए, घूम घूम के क्या करते हैं, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं, ठीक है ना, बौद्ध धर्म का प्रचार प्रसार करते हैं और लोगों के उनके हितों की बात करते हैं, है ना, और कहते हैं कि जो ब्राह्मणवादी जो कर्मकांड थे उनका खंडन करने की बात करते हैं, है ना, महिलाओं को भी मोक्ष का अधिकारी मानते हैं, शूद्रों को बराबर का हक देते हैं, ठीक है ना। और उसके बाद महात्मा बुद्ध क्या कहते हैं कि जो वेद हैं वो किसी ईश्वर के द्वारा नहीं लिखे गए हैं, वो मानवीय रचना है, ठीक है ना, उन्हें संकलित किया गया है, वो दैवीय स्वरूप के रूप में उनको पृथ्वी पर नहीं उतारा गया है। इन्होंने यज्ञों की चर्चा, इन्होंने यज्ञ जो है इनका विरोध किया, इन्होंने पशु बलि का विरोध किया, इन्होंने अहिंसा का समर्थन किया। समझ रहे हैं ना? तो इस तरह से महात्मा बुद्ध का जो व्यक्तित्व था बहुत ही ब्रॉड था और उन्होंने अपने उपदेशों के माध्यम से घूम घूम कर, है ना, क्या करते, अस्सी वर्ष की उम्र तक वो अपने विचारों को क्या करते हैं, प्रचलित करते हैं, लोगों के बीच में जाते हैं, उनकी समस्याओं को उठाते हैं और उनसे जुड़े हुए जो मुद्दे थे उनको जनता के सामने रखते हैं और इस तरह से वो सभी को कर्म के आधार पर बढ़ावा देने की बात करते हैं। तो महात्मा बुद्ध का स्वयं का व्यक्तित्व था। फिर इन्होंने आम भाषा का प्रयोग किया। इन्होंने किस भाषा का प्रयोग किया? आम भाषा, लोकल क्षेत्रीय भाषा का प्रयोग किया। जैसे महात्मा बुद्ध ने पाली भाषा का प्रयोग किया और उसी प्रकार से जब महावीर स्वामी आते हैं तो महावीर स्वामी भी प्राकृत एवं अर्धमागधी भाषा का प्रयोग करते हैं। कहानी समझ रहे हैं? तो यहाँ पर इन्होंने पाली भाषा का प्रयोग किया था, ठीक है ना। और उसके बाद इन्होंने जो बौद्ध धर्म का जो प्रसार हुआ जबरदस्त, उसके लिए इनका संघ भी जिम्मेदार था। संघ, जो संघ आ रहा है एकदम संघ के रूप में लोग, है ना, एक यूनिटी के रूप में लोग क्या कर रहे हैं, उसको विस्तार दे रहे हैं। और इन्होंने जो सभी समाज की उस टाइम की जो कुरीतियां थी, जो बैड रिचुअल्स थे, जो कुरी जो कुरीतियां जो थी, ठीक है ना, जो बैड रिचुअल्स जो थे, जो समाज में जो कुरीतियां थी, इन कुरीतियों को इन्होंने क्या किया था, है ना, विरोध किया था। कहानी समझ रहे हैं कि नहीं? तो इस तरह से यहाँ पर क्या करोगे कि बौद्ध धर्म की लोकप्रियता के क्या कारण थे, ये सारे कारण आप बताएंगे। और इसी तरह से राजाओं ने भी इन्हें क्या दिया, राजाओं ने संरक्षण दिया इन्हें। जैसे बिंबिसार और अजातशत्रु ने इन्हें संरक्षण दिया, ठीक है ना, क्यों? वो तो दोनों भाई इनके परिचित ही थे, उनसे, है ना, उनके समय के थे। अजातशत्रु के शासन के आठवें वर्ष की क्या होती है, मृत्यु होती है। और उसके बाद आप देखते हो कि अशोक ने तो पूरा राजपाट उन पर न्यौछावर कर दिया, उनके लिए विहार बना रहे हैं, उनके लिए स्तूप बना रहे हैं, अपने बेटे बेटियों को कहाँ पर भेज रहे हैं, श्रीलंका भेज रहे हैं। सारा प्रशासन उन्होंने बौद्ध धर्म के लिए लगा दिया। तो राजाओं ने भी क्या किया, आश्रय प्रदान किया, ठीक है। <coughs> तो इस तरह से क्या करा इन्होंने, क्या किया, बौद्ध धर्म को प्रसार प्रचार कराया, ठीक है ना। ये सारी चीजें हैं भाई। क्या है बौद्ध धर्म के उदय के कारण, तो हम बताए सामाजिक व्यवस्था कठोर जाति व्यवस्था थी, इससे परेशान थे लोग। पुरोहित वर्ग का प्रभुत्व था, इससे परेशान थे। ब्राह्मण वर्ग और क्षत्रियों के बीच में संघर्ष चलने लगा बाद में। आर्थिक कारण, वैश्य वर्ग, व्यापारी वर्ग बेचारा परेशान था, शांति चाहता था। सारी चर्चाएं हम कर चुके हैं। नई कृषि व्यवस्था, पशुपालन जो पशुओं की मांग करती थी, है ना, लेकिन वहां पर क्या हो रहा है, पशु बलि चढ़ाई जा रही है। तो ऐसे में समस्याएं थी। धार्मिक कारण, कर्मकांड, अनुष्ठान, ब्राह्मणवादी जो वर्चस्व था, उसकी समस्याएं बहुत ढेर सारी थी।
और इन्हीं के विरोध में क्या होता है, इन्हीं सब के विरोध में, इन्हीं सब के विरोध में यहाँ पर क्या होता है, इन्हीं सब के विरोध में यहाँ पर बौद्ध धर्म और जैन धर्म का क्या होता है, उदय होता है। यहाँ केवल हमने बौद्ध धर्म की बात की है तो ये पॉइंट बौद्ध धर्म में भी आएंगे, ये पॉइंट जैन धर्म में भी आएंगे। लोकप्रियता क्यों, बुद्ध का स्वयं का महत्वपूर्ण व्यक्तित्व था और इन्होंने धर्म को सरल, आत्मसंयम, है ना, शांति व्यवस्था, अहिंसा, अपरिग्रह, ब्रह्मचर्य, सॉरी सत्य, अहिंसा की इन्होंने बात की, इन्होंने भी अपरिग्रह की बात की, इन्होंने भी अस्तेय की बात की और इन्होंने जो, जो आठ जो अष्टांगिक जो मार्ग हैं उनकी बात की, दस सीलों की बात की, ठीक है ना। और इस तरह से इन्होंने क्या किया, लोकप्रिय बनाया। बौद्ध संघ ने, है ना, भूमिका निभाई और बौद्ध में राज्य की जो संरक्षण था उसका भी महत्वपूर्ण योगदान था और समाज में इन्होंने व्याप्त बुराइयों का भी इन्होंने क्या किया था, विरोध किया था। कहानी समझे? तो मेरे प्यारे साथियों, आज जो हमने बात की है, जो आज जो हमने बात की, हमने कहा कि जो CGPSC है, जो CGPSC है, यहाँ पर जो इतिहास है, जो इतिहास है यहाँ पर, ठीक है ना, इतिहास कुल 75 मार्क का पूछा जाता है, अंक का, ठीक है ना। और ये इस अंक में हमने क्या कहा, लगभग इसमें 30 से 32 जो मार्क का आता है वो आता है प्राचीन भारत का, प्राचीन भारत का इतिहास आता है। और इस इतिहास में हमने कहा कि अधिकतम यहाँ 2 नंबर का प्रश्न, यहाँ पर आपको 4 नंबर का, और यहाँ पर आपको 8 नंबर, और यहाँ पर आपको 15 नंबर के प्रश्न पूछे जाते हैं प्राचीन भारत में। ये तो 2 नंबर में किसी साइड को पूछ लिया, पॉइंट टू पॉइंट लिखेंगे। 4 नंबर में अगर पूछा है तो उसको एकदम सीक्वेंस थोड़ा सा परिचय देंगे, एक या आधी लाइन का। और 8 नंबर में अगर प्रश्न पूछा है तो 2 नंबर या 1.5 नंबर का, सॉरी 1.5 लाइन या 1 लाइन का आप क्या करेंगे, यहाँ पर इंट्रो देंगे। और रही बात साथियों 15 नंबर के प्रश्न की, तो 15 नंबर का जो प्रश्न है उसकी चर्चा हम करेंगे सेकंड पार्ट में, ठीक है। और I hope साथियों आपको ये लेक्चर पसंद आएगा, ठीक है ना। अपना ख्याल रखें, अपनों का ख्याल रखें, अच्छे से पढ़ाई करते रहें, ठीक है ना। फिर मिलते हैं साथियों नेक्स्ट वीडियो में। थैंक यू, जय हिंद।